वृत्त के चाप द्वारा वृत्त के केंदर पर अंतरित कोण? वृत्त पर कोई दो बिंदू A और B हो तो वृत्त दो चापों में बढ़ जाता है लगुचाप AB के अंद बिंदू A और B को केंदर O से मिलाईए चाप AB के द्वारा केंदर पर बना कोण AOB केंदरी कोण कहलाता है पुनाह वृत्व पर दो बिंदू P और Q इस प्रकार लेते हैं कि उनसे बने लगु चाप P Q की लंबाई लगु चाप AB से अधिक हो तता वह केंदर ओपर कोण PO Q बनाता हो देखी आकरिती 44 क्या चाप की लंबाई तता चाप द्वारा केंदर पर बनाए गए कोण में कोई सम्मन देख पा रहे हैं आकरिती 44 में आप देख सकते हैं कि चाप की लंबाई अधिक होने पर केंदर में बना कोण भी अधिक होता है सोचें एवं चर्चा करें एक वृत्य के लगु चाप APB का अंश्माप आकरिती 45 एक्स डिग्री हो तो दिर्ग चाप AMB का अंश्माप 360 डिग्री माइनस X डिग्री होता है क्यों? वृत्य के चाप के अंत बिंदू को वृत्य की 6 परिधी में इस्थित किसी बिंदू से मिलाईए जैसे आकरिती 46 में दिखाया गया है तब कोण ACB चाप APB द्वारा परिधी के से बिंदू पर बनाया गया कोण कहलाता है आईए अब हम एक चाप द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण तथा वृत्य के परिधी के 6 भाग के किसी बिंदू पर अंतरित कोण का दुगुना होता है चलिए बच्चों वृत्य के एक और गुणधर पर बात करते हैं इसके अनुसार वृत्य के किसी चाप द्वारा केंद्र पर बना कोण वृत्य के उसी चाप द्वारा शेश परिधी पर इस्थित किसी बिंदू पर बने कोण का दुगुना होता है इसके लिए हम वृत्य की परिधी पर दो बिंदू A भी लेते हैं और ये बिंदू B ले लिया और इस प्रकार ये A, B एक चाप हमें मिल गया हमें इस चाप की साहता से केंद्र पर एक कोण अंत्रित करना है और इसी चाप से शेश परिधी पर कोई बिंदू लेकर एक कोण अंत्रित करना है और यहां देखना है कि इन कोणों के बीच क्या संबंद है चलिए तो सबसे पहले हम एक शेश परीदी पर एक और बिंदू ले लेते हैं कोहीं पेबी शेश परीदी पर हमने यह मालीजे यहां पर एक बिंदू लिया लेकिन यहां भी हमें कोण का मापन करना है तो चांदा यहाँ पर हम फसा कर रख देते हैं यह हमने शेश परिदी पर भी एक बिंदू ले लिया है चांदे के साथ अब हम इस चाप AB से केंद्र पर एक कोण बनाने के लिए धागे की साहता से कोण अंत्रित कर लेते हैं यह देख लीजिए उसके अच्छी तरह से यहाँ फसा दिया और उसके बाद यह हो गया AOB एक कोण जो की AB चाप द्वारा केंद्र पर बन रहा है ठीक है चली हम बिंदू C पर जो की शेश परिदी पर लिया गया बिंदू है उस पर भी कोण बना लेते हैं उसके बाद हम दोनों कोणों का मापन कर लेंगे यह हो गया देखिए यह भी AB चाप द्वारा बनने वाला ही कोण है जो की वित्ति की परिदी पर किसी बिंदू पर बन रहा है यह हमने दो कोण प्राप्त कर लिए अब इन कोणों का मापन करते हैं चलिए उसका हम मापन कर लें आधार रेखा के समनांतर हम देखिए इस रेखा को ले ले रहे है AO को रेखा खंड जो AO है और अब हम कोण का मापन करें तो आप देख रहे हैं कि 80.6 अंश जो है वो कोण का माप हमें मिल रहा है अब हमें इसका मापन करना है बिंदू C पर बिंदू C पर हम देख लें तो यह आधार रेखा BC BC को हम आधार रेखा ले रहे हैं और कोण को हम देख रहे हैं तो यह हमें मिल रहा है 40.3 अंश तो 40.3 और 80.6 में क्या संबन्द है 40.3 का 80.6 जो है वो दुगुना है इसका मतलब वृत्य के किसी चाप द्वारा केंद्र पर जो बना कोण है वो उसी चाप द्वारा शेश परिधी पर बने किसी बिंदू पर बने कोण का दुगुना होता है चलिए हमने प्रायोगिक सत्यापन देखा इस गुणधर्म का अब हम इसे तारकिक रुप से सिद्ध करते हैं